अस्सलाम वालेकुम। उर्दू ज़बान की तीसरी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर अठारह। पाठ का नाम है हिकायत। हिकायत। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए <clears throat> और अपने दोस्तों में भी इसे शेयर कर दीजिए। और आपने अगर हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो आइए अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। <clears throat> बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर वन, कोई शिकारी एक तंग मुँह वाले बर्तन में थोड़ी सी मिठाई डालकर चुपके से जंगल में रख आया। कोई शिकारी एक तंग मुँह वाले बर्तन में थोड़ी सी मिठाई डालकर चुपके से जंगल में रख आया। <clears throat> एक बंदर ने उसको देखा, एक बंदर ने उसको देखा। पास जो गया तो मिठाई नज़र आई, पास जो गया तो मिठाई नज़र आई। फ़ौरन बर्तन के मुँह में हाथ डाला और मुट्ठी भरकर मिठाई निकालनी निकालनी चाहिए। फ़ौरन बर्तन के मुँह में हाथ डाला और मुट्ठी भरकर मिठाई निकालनी चाहिए। लेकिन अब निकले तो क्यों कर निकले, लेकिन अब निकले तो क्यों कर निकले। ना बर्तन का मुँह कसादा हो सकता है, ना बर्तन का मुँह कसादा हो सकता है, ना वो बंद बंधी मुट्ठी खोलता है और ना वो बंधी मुट्ठी खोलता है। इसको न तमा इजाज़त देती है, न अकल रहनुमाई करती है। इसको न तमा इजाज़त देती है, न अकल रहनुमाई करती है कि मिठाई से दस्तबरदार न मिठाई से दस्तबरदार हो और अपनी जान बचाए, कि मिठाई से दस्तबरदार हो और अपनी जान बचाए। आखिर शिकारी आया और बंदर को गिरफ़्तार कर लिया। आखिर शिकारी आया और बंदर को गिरफ़्तार कर लिया। बैना ये मिसाल कि उन लोगों पर सादिक आती है। ये मिसाल उन लोगों पर सादिक आती है जो माल की मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं, जो लोग माल की मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं, यहाँ तक कि वो बड़े अशियात यानी मौत को भी गिरफ्त गिरफ़्तार करके ले जाता है। यहाँ तक कि वो बड़े अशियात यानी मौत को, मौत उनको गिरफ़्तार करके ले जाता है। इसी पार्ट को हम दोबारा से पढ़ेंगे। नंबर वन, कोई शिकारी एक तंग मुँह वाले बर्तन में थोड़ी सी मिठाई डालकर चुपके से जंगल में रख आया। एक बंदर ने उसको देखा, पास जो गया तो मिठाई नज़र आई। फ़ौरन बर्तन के मुँह में हाथ डाला और भर के मुट्ठी भर के मिठाई निकालनी चाहिए, लेकिन अब निकले तो क्यों कर निकले? न बर्तन का मुँह कसादा हो सकता है, न वो मुट्ठी बंदी मुट्ठी खोलता है। इसको न तमा इजाज़त देती है, न अकल रहनुमाई करती है कि मिठाई से दस्त दस्तबरदार हो और अपनी जान बचाए। आखिरकार शिकारी आया और बंदर को गिरफ़्तार कर लिया। बयाना ये मिसाइल है, ये मिसाल उन लोगों पर सादिक आती है जो माल की मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं, यहाँ तक कि वो बड़े अशियात यानी मौत उनको गिरफ़्तार करके ले जाता है, यानी मौत उनको गिरफ़्तार करके ले जाता है।